हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के साथ में एक अजीब सा डर, घबराहट, बेचैनी सी रहती है। अचानक धड़कन बढ़ जाती है, मन जो है वो शांत नहीं रह पाता, बहुत ज़्यादा डर सा लगता है। तो इसको हम कैसे पूरी तरह से ख़त्म करें, कैसे एंजाइटी को पूरी तरह से मिटाएं, इसके ऊपर पूरा साइंटिफिक सेशन मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं। इसको बहुत अच्छे समझना, अंडरस्टैंड करना। दोस्तों, ये जो एग्जाम्पल मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं, ये एक रियल एग्जाम्पल है। एक 28 ईयर ओल्ड फीमेल का एग्जाम्पल है, जिनको बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है। हर छोटी छोटी चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा घबराहट हो जाती है, बहुत ज़्यादा बेचैनी सी हो जाती है, हर वक्त एक डर सा लगता रहता है, मन जो है वो शांत नहीं रहता। अब ये जो डर लगता है, ये जो घबराहट होती है, ये जो बेचैनी होती है, इसके कारण ये जो यहाँ से सिर है ना, ये पूरा फटता सा रहता है। ऐसा लगता है कि सर सिर जैसा ना वो फूट ही जाएगा मेरा। तो सर ये जो प्रॉब्लम रहती है, इसके लिए मैं बहुत जगह पर कंसल्ट कर चुकी हूँ और उन कंसल्टेशन के अंदर मेरे बहुत सारे इन्वेस्टिगेशंस हो चुके हैं। मैंने मेरा MRI है वो करवा लिया है, मैंने EEG करवा लिया है, मैंने CT भी करवा लिया था, और ब्लड के जो भी रूटीन इन्वेस्टिगेशंस होते हैं सारे सब जांचें मैं करवा चुकी हूँ। थायराइड भी मेरा हो चुका है। अब ये जो इन्वेस्टिगेशन है ना सर, ये बार बार मेरे नॉर्मल आते हैं। अच्छा, हर किसी से मैं बात करती हूँ तो वो कहते हैं कि नहीं आपके कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी सर मुझे इतनी प्रॉब्लम हो रहा है। दोस्तों, अगर ऐसी स्थिति हो ना जिसके अंदर इन्वेस्टिगेशंस नॉर्मल हो, जांचें नॉर्मल हो, फिर भी अगर घबराहट हो रही है, बेचैनी हो रही है, सिर फट सा रहा है, तो इसका मतलब ये जो प्रॉब्लम हो रही है ना, ये प्रॉब्लम किसकी वजह से, हमारे माइंड के कारण से है, हमारी एंजाइटी के कारण से है। अच्छा, जब इनसे पूछा गया तो इन्होंने बताया कि सर मुझे बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग सी रहती है, बहुत ज़्यादा डर सा लगता रहता है। अच्छा, इनको किस तरह का डर लगता रहता है, किस तरह की ओवर थिंकिंग रहती है, किस तरह के नेगेटिव थॉट्स इनके दिमाग में आते हैं, क्योंकि एंजाइटी तभी होती है जब हमारे दिमाग में क्या चलते हैं, ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स चलते हैं। जब ये ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स आते हैं तो उसके कारण से क्या क्रिएट होती है, एंजाइटी क्रिएट होती है। तो अगर मैं इन सिम्टम्स से, इन लक्षणों से पीछा छुड़ा जाना चाहता हूं, अगर मैं मेरी घबराहट को कम करना चाहता हूं, बेचैनी को कम करना चाहता हूं, अगर डर को खत्म करना चाहता हूं, मन को शांत करना चाहता हूं, तो मुझे इसकी जो रूट कॉज है उसको सही करना पड़ेगा। अब यहां का रूट कॉज क्या है, वो है एंजाइटी। और एंजाइटी क्यों हो रही है? क्योंकि दिमाग के अंदर ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स चलते हैं। तो जब तक ये नेगेटिव थॉट्स हमारे सही नहीं होंगे। अच्छा, ये नेगेटिव थॉट क्यों चलते हैं? क्योंकि दिमाग के अंदर नेगेटिव न्यूरोनल पैटर्न्स बने हुए होते हैं।
दिमाग के अंदर नेगेटिव न्यूरोनल पैटर्न्स बने हुए हैं। अच्छा, इनके पैटर्न्स किस तरह के बने हुए हैं, इनको किस तरह का डर लगता है और इस डर से अगर बाहर निकलना है तो हमें इन पैटर्न्स को चेंज करना पड़ेगा और इन पैटर्न्स को चेंज करने के लिए हमें थेरेपी की जरूरत पड़ती है जिसको अपन CBT बोलते हैं। तो इन CBT की प्रैक्टिस यहाँ पे किस तरह से होगी इसको समझने की जरूरत है। उससे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि इनको फियर किस तरह का है, किस तरह की इनको एंजाइटी रहती है। अच्छा, इन्होंने बताया कि सर मैं जैसे ही धूप में जाती हूं तो मुझे बहुत ज्यादा घबराहट होती है, मुझे डर लगता है, बहुत ज्यादा बेचैनी सी होती है। अच्छा, जब इनसे ये पूछा गया अच्छा किस बात का धूप से डर लगता है, धूप से किस बात का डर लगता है? अच्छा, धूप से मुझे इस बात का डर लगता है कि अगर मैं धूप में जाऊंगी तो मैं प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। अच्छा, धूप में जाने से प्रेग्नेंट कोई किस तरह से हो सकता है, लेकिन मुझे डर लगता है कि मैं अगर धूप में जाऊंगी तो मैं प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। अच्छा, ये डर मुझे इस कारण से लगता है कि मैंने महाभारत को पढ़ा था। अब महाभारत के अंदर एक किस्सा है कि वहां पर जो कुंती है वो शादी से पहले प्रेग्नेंट हो जाती है और उनके जो पुत्र पैदा होता है उसको कौन क्या नाम बोलते हैं, उसको कर्ण के नाम से जाना जाता है। और ये जो कुंती की प्रेगनेंसी है वो सूर्य के कारण हुई थी। अब सूर्य क्या देता है, धूप देता है। तो मुझे भी ऐसा डर लगता है कि मेरी अभी शादी नहीं हुई है तो मैं अगर धूप में जाऊंगी तो मैं भी क्या हो जाऊंगी, प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। अब मैं शादी से पहले अगर प्रेग्नेंट हो गई तो मेरे घर वाले क्या सोचेंगे, मेरे समाज वाले क्या सोचेंगे, वो मेरे ऊपर अलग अलग तरह के लांछन लगा देंगे। इस कारण से मुझे डर लगता रहता है और इस डर के कारण मैं धूप में नहीं जाती। मैं घर से जो बाहर निकलती हूं अक्सर या तो सूरज उगने से पहले मैं घर से बाहर निकलती हूं या फिर सूरज ढलने के बाद मैं घर से बाहर निकलती हूं, क्योंकि अगर मैं सूरज जब है उस समय अगर धूप हो रही है तो उस समय अगर मैं गई तो कहीं मैं प्रेग्नेंट ना हो जाऊं। तो इस तरह का मुझे डर लगता रहता है, इस तरह की मुझे घबराहट होती रहती है। तो यहां पर दोस्तों CBT की प्रैक्टिस कैसे करना, थोड़ा सा समझना है कि धूप से प्रेगनेंसी ये एक प्रकार की क्या है, मैजिकल थिंकिंग है। क्योंकि प्रेगनेंसी के लिए तो किसकी जरूरत पड़ती है, प्रेगनेंसी के लिए तो स्पर्म्स और अंडे की जरूरत पड़ती है। अगर स्पर्म और अंडा नहीं आपस में मिल रहे तो किसी भी तरह से प्रेगनेंसी नहीं हो सकती। अच्छा, धूप से प्रेगनेंसी नहीं, ऐसा कोई सिस्टम है नहीं कि धूप से क्या हो जाए, प्रेगनेंसी हो जाए। इसको हम क्या बोलते हैं, मैजिकल थिंकिंग बोलते हैं। अगर धूप से प्रेगनेंसी होती तो फिर तो इस दुनिया की जितनी भी फीमेल है वो सारी की सारी फीमेल क्या हो जाती, प्रेग्नेंट हो जाती। तो ये जो थॉट है ये एक प्रकार का टोटली क्या है, एक मैजिकल थिंकिंग है, ये रियलिस्टिक थिंकिंग नहीं है। इस चीज को हमें थोड़ा समझने की जरूरत है कि यहां पर ये जो धूप से प्रेगनेंसी ये क्या है, एक प्रकार का मैजिकल थिंकिंग का पार्ट है। तो एक तो ये वाला थॉट हो गया। दूसरा, हमें और more realistic more adaptive thought क्या देना पड़ेगा, यहाँ पे समझना पड़ेगा कि जो महाभारत का किस्सा है जिसके अंदर कुंती जो है वो शादी से पहले मान लीजिए कि किसी भी कारण से प्रेग्नेंट हो गई। अब यहां पर अगर प्रेगनेंसी किस कारण से हुई अगर उसका पता चलता है तो कुंती के ऊपर बहुत सारे तरह के लांछन होते हैं। तो वहां पर एक सोशली एक्सेप्टेड जो उत्तर है कि भाई ठीक है ये तो प्रकृति का वरदान है, चलो ठीक है ये तो प्रकृति की प्रसाद है, ये तो ठीक है प्राकृतिक चीजों से हो गया। अच्छा प्राकृतिक चीजों में ठीक है मान लेते कि वहां पे किससे हो गया, ये सूरज से हो गया, सूर्य भगवान से हो गया, तो भगवान किसको, सूर्य भगवान से हो गया। तो इस तरह की एक सोशली एक्सेप्टेड क्या दिया गया है, एक उत्तर दिया गया है, ताकि सामाजिक जो लांछन है उन लांछन से क्या किया जा सके, बचा जा सके। इसलिए इस तरह के उत्तर दे दिए जाते हैं कि ठीक है भाई भगवान की मर्जी है, ठीक है भगवान का प्रसाद है, ठीक है भगवान की मर्जी से हुआ है। तो इस तरह के उत्तर ताकि सामाजिक तौर पर उन चीजों को क्या कर लिया जाए, एक्सेप्ट कर लिया जाए। दूसरा हमें यहां पर यह भी अपने आप को बताना पड़ेगा। तीसरा ये कि कर्ण जो था ना, कर्ण क्या था, हो सकता है कि कर्ण अपने टाइम के अंदर जब पैदा हुआ था तो वो क्या था कि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बहुत ज़्यादा मेधावी था, उसके अंदर काफ़ी अच्छा टैलेंट था और दिखने में भी वो क्या था, खूबसूरत था। तो कर्ण की जो योग्यता है उसके बारे में जो चर्चाएं, उसकी जो कीर्ति है वो जल्दी जल्दी फैल रही थी। अच्छा कीर्ति फैलती है मतलब उसका तेज फैल रहा है। अच्छा कर्ण का तेज फैलता, और उस समय जो तेज फैलने से रिलेटेड और कौन सी चीजें, जो सूरज उसका भी क्या होता है, तेज फैलता है। तो इन दोनों चीजों को आपस में हो सकता है क्या कर लिया गया हो, कोरिलेट कर लिया गया हो। और ये कर्ण के बारे में बोला जाता हो कि भाई कर्ण इतना मेधावी है, कर्ण का जो जीवन है वो इतना चमकदार है जैसे सूरज चमकता है, ऐसा है कि सूरज जो चमकता है वैसे ही कर्ण चमकता है, तो कर्ण जो है वो सूर्यपुत्र है। इस तरह से कुछ कहानी जो है वो आगे बढ़ी हो। तीसरा ये। चौथा ये कि भाई एक पिता किसको बोलते हैं, पिता उसको बोलते हैं जो पालन पोषण करता है। अब ये जो पूरी संसार है, ये जो पूरा धरती है, इस धरती के अंदर जितने भी जीव है, जितने भी प्राणी है, वो अपनी एनर्जी के लिए डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसके ऊपर डिपेंडेंट है, सूरज के ऊपर डिपेंडेंट है। सूरज से बहुत सारी, खूब सारी एनर्जी है वो हर दिन कहाँ आती है, अर्थ पे आती है, और वो इस पूरे अर्थ को चलाने के लिए क्या होती है, जिम्मेदार है। इस पूरे अर्थ का क्या करती है, पालन पोषण करती है। मतलब सूरज जो है वो इस पूरे अर्थ का क्या है, पालनहार है। सूरज जो है इस पूरी अर्थ का क्या है, पालन करता है। और जो पालन करता होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, पिता बोलते हैं। तो अगर इस सेंस में देखा जाए तो इस पूरी धरती का जो पिता है वो कौन है, सूरज है। तो सूरज जो है इस सेंस में सिर्फ कर्ण के ही पिता नहीं है, वो पूरे जितने भी प्राणी हैं इस पूरे संसार के अंदर, जितने भी जीव जंतु, जितने भी प्राणी हैं, उन सब के पिता हैं सूरज। क्यों? क्योंकि वो सबका क्या करते हैं, पालन पोषण करते हैं। सामान्यतः हम पिता किसको बोलते हैं, जो पालन पोषण के अंदर क्या होता है, पूरा सहयोग देते हैं, पालन पोषण करते हैं, उसको हम पिता बोलते हैं। तो उस सेंस में कर्ण ही सूर्यपुत्र नहीं है, हम सभी क्या है, सूर्यपुत्र हैं। तो हमें थोड़ा सा कहानी को समझना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, नहीं तो हमारे भीतर ये भय बना रहेगा कि मैं अगर धूप में जाऊंगी ना तो मैं भी प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। धूप में जाने से किसी भी तरह की कोई प्रेगनेंसी क्रिएट नहीं होती। ये टोटली एक मैजिकल थिंकिंग है। अगर ये रियलिटी होती तो ये एक यूनिवर्सल लॉ होता, मतलब सारी महिलाएं जो है फिर तो शादी करने की भी जरूरत नहीं होती, फिर तो जो मेल और फीमेल का आपस में जो मैटिंग होता है उसकी भी जरूरत नहीं होती, सारी फीमेल ऐसे ही क्या हो जाती, प्रेग्नेंट हो जाती। क्या हमारे आसपास इस तरह से फीमेल प्रेग्नेंट हो रही है? बिल्कुल भी नहीं हो रही। तो ये एक प्रकार की मैजिकल थिंकिंग है। ये हमें बार बार अपने आप को सही उत्तर, सही एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा, तब हमारा जो ये नेगेटिव पैटर्न है, ये नेगेटिव पैटर्न हमारा सही होगा। और जब ये नेगेटिव पैटर्न सही होगा तो हमारी जो एंजाइटी का स्तर है, वो एंजाइटी का स्तर हमारा क्या होगा, नॉर्मल होगा, हम कंफर्टेबल फील करेंगे, हमारा एएनएस रिलैक्स होगा। और जब हमारा एएनएस रिलैक्स होगा तो हमें इस तरह की घबराहट, बेचैनी और जो हमारे मन की जो शांति डिस्टर्ब हुई है ये नहीं होगा। हमारा मन क्या होगा, शांत होगा, रिलैक्स होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने जो एंजाइटी है, panic है, ओवर थिंकिंग है, जो नेगेटिव थिंकिंग है, इसको हम पूरी तरह से कैसे खत्म कर सकते हैं, इसके ऊपर एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा CBT का वर्कशॉप लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने भीतर इंस्टॉल करके अपनी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से खत्म करने में बहुत अच्छे से मदद ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।